सिर्फ एक सवाल गुरु जी हम मनुष्य इस पृत्वी पर ऐसे ही आ गए हैं या भगवान की या किसी अलोकिक शक्ती की मर्जी से आये हैं हम इस ग्रह पर क्यों हैं? बस संयोग से या किसी अलोकिक शक्ती की योजना की वजह से मेरे कहल से पृत्वी भी यही सोच रही है कि ये इंसान यहाँ पर आखिर क्यों आ गए? देखिए सौर मंडल की बनावट और अंतरिक्ष की ऐसी ही दूसरी प्रणालिया आकाश गंगा हैं वगरा ये सब इस रूप में है क्योंकि वो जामिती की एक सटीकता तक पहुँच गई है जामिती यानि अभी पृत्वी सूरी के चारों और घूम रही है इसे अपनी सटीक औरबिट मिल गई है इसलिए ये लगतार घूमे जा रही है कोई इंजिन इसे नहीं चला रहा देखे हवाई जाहाज उड़ रहा है लेकिन उसे इंजिन की शक्ती के कारण धक्का मिलता है इसे कोई धक्का नहीं मिल रहा ये बस जामिती की सटीकता तक पहुँची और ये घूमे जा रही है जिस दिन इसने अपनी जामिती की सटीकता खो दी इसने अपनी ओर्बिट खो दी ये गई काम से तो इस प्रक्रिया में इस ग्रह पर जीवन भी पनपता है इसी ज्यामिती को विभिन नस्तरों पर शामिल करके हम यौगिक संस्कृती में कहते हैं कि इनसान शारेरिक रूप से और दिमाग के मामले में भौत एक विकास की चरम सीमा तक पहुँच गया है यानि कि लाखों सालों के बाद ऐसा नहीं होगा कि आपके सिर से एक सींग निकल आए जैसे कि पूझ गायब हो गई, कुछ और गायब हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता हम ऐसा एक खास संदर्ब से कह रहे हैं आज, modern neuroscientists भी ऐसी ही बातें कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि इनसान के दिमाग में न तो neuron का आकार बढ़ सकता और नहीं अंदर की wiring बढ़ सकती है क्योंकि भौतिक नियम इसकी अनुमती नहीं देते laws of physics इसकी इजाज़त नहीं देते मैं इसकी गहराई में नहीं जाओंगा इसे सरल शब्दों में कहें तो हम इसे यूँ देखते हैं आपका जन्म इस ग्रह पर सारा जीवन सौर उर्जा पर चलता है, है न? हाँ? यह सूर की उर्जा है जो यह सब कर रही है साती सात चंद्रमा के गोल घूमने और चक्कर लगने का भी हमारे उपर प्रभाव पड़ता है समुद्र का स्तर भी चांद की गती के साथ कम ज्यादा हो रहा है चूंकि हमारी माताओं के शरीर चंद्रमा की परिक्रमा के साथ तालमेल में थे हम पैदा हुए और अभी हम यहाँ है अगर चंद्रमा की 28 दिन की परिक्रमा महिलाओं के शरीर में खुद को न धोराती तो आप और मैं पैदा ही नहीं हुए होते तो चूंकि यह उस हद तक पहुँच गया है हम कहते हैं कि भौतिक नियम इस हद तक पहुँच गए है कि इस ग्रह पर जीवन अब और विक्सित नहीं हो सकता आपके पास जो कुछ भी है आप उसका पहले से बहतर इस्तिमाल कर सकते हैं उसी तक्नीक का इस्तिमाल करते हुए हमने पहले साधारन फोन फिर स्मार्ट फोन और फिर आइफोन बनाया इसे तरह हम इसका बहतर इस्तिमाल करना सीख सकते हैं लेकिन मूल भूत भौतिक नियम इस प्राणी को और विक्सित होने की इजाज़त नहीं देंगे तो क्या ये संयोक से हो गया? नहीं विकास का सिद्धांद आप चार्ल्स टाविन को जानते? जिन्होंने कहा कि आप बंदर थे? मैंने नहीं, उन्होंने कहा अगर आप विकास के सिद्धांद को देखें जिससे सिर्फ गेड़ सो साल पहले ही प्रस्तुत किया गया था हम हजारों साल पहले ये कह चुके हैं मतलब क्या आप दस अफ़तारों के बारे में जानते हैं कम से कम नौ तो आप जानते होंगे जो आ चुके हैं पहला क्या है मच्से अफ़तार मच्से अफ़तार का मतलब है मच्छली या पानी का जीवन इस ग्रह पर जीवन के शुरुवात पानी के अंदर हुई अगला अवतार क्या है? कूर्म अवतार एक कच्छुए के तरह उभैचर आधा पानी में और आधा जमीन पर अगला है वरह अवतार सुवर या जंगली सुवर सभी स्तन धारियों में से जंगली सुवर एक ऐसा जानवर है जो अपने शरीर के साथ बहुत मजबूती से जुड़ा होता है हम जंगल के पास रहते हैं हम देखते हैं कि आदिवासी लड़के हिरन को एक छड़ी से मार सकते हैं अगर आप उसे एक छड़ी से मारते हैं तो वो मर जाएगा गली के कुटे हिरन का शिकार कर सकते हैं पर जंगली सुवर को मारने के आप कोशिश करके देखिए उसे मारना इतना आसान नहीं है आप उसे गाड़ी से ठोक दीजे उसकी रीड की हड़ी तूट गई फिर भी वो चला जाएगा वो रुकेगा नहीं क्योंकि वो शरीर से मस्बूती से जुड़ा होता है उसका जीवन बहुत शारेरिक है तो जीवन का अगला रूप था वरहा अपतार इसका सीधा सा मतलब ये है कि सृष्टी के रचाईता की पहली भीविक्ती थी मच्ली, पिर एक कचुवा पिर एक झंगली सुवर अगला है नरसिंग अधा आदमी आधा जानिवर अगला है वामन एक बॉन आदमी अगला है एक पूर्ण रूप से विक्सित लेकिन भावोख होकर धीरच खोदेने वाला इनसान पर्षु राम अगला है एक शांति पूर्ण इंसान राम अगला है एक प्रेम करने वाला इंसान कृष्ण अगला है एक ध्यान में मगने इंसान बुद्ध माना जाता है कि अगला दिविदर्शी होगा जो अभी तक आया नहीं है ये बिल्कुल डार्विन के विकास के सिध्धांत की तरह ही है है ना? ये दोनो एक ही क्रम में हैं ठीक एक ही क्रम में डार्विन ने अपना सिध्धांत सिर्फ डेर सौ साल पहले प्रस्तुत किया था यही बात 12 से 15,000 साल पहले कही जा चुकी है खुदादी योगी ने इसके बारे में बताया था तो अगर आप जीवन पर गौर करते हैं तो आप साफ साफ देख सकेंगे कि जो निर्जीव है उससे जीवन प्रकट हुआ और फिर उससे जीवन का विकास हुआ हमने इसे हमेशा इसी तरह से देखा है हमने हमेशा जाना है कि जीवन विकसित हुआ है अब जिस भी मंदिर में जाते हैं वहाँ एक साफ होता है ऐसे प्रतीक कई जगाओं पर है क्योंकि आज भी आपके दिमाग के एक हिस्से में रेंगने वाले जीव का दिमाग है आप जानते कि आपके दिमाग का केंदरी मुख्य भाग अभी भी reptilian brain है और यह आज भी काम करता है हमारे पास योग में अलग-अलग अभ्यास हैं कि कैसे इस reptilian brain से परे जाया जाए और cerebral cortex को काम करने दिया जाए और आज हमारे पास वैग्यानिक प्रमान है University of California ने शांभवी महामुद्रा पर scientific studies की हैं ये बुनियादी क्रिया है जिसे हम सिखाते हैं और वो कहते हैं कि अगर आप तीन महीने तक शांभवी महामुद्रा का अभ्यास करते हैं तो neurons के पुनर निर्मान की प्रक्रिया 241 प्रतिशत तक बढ़ जाती है आज तक किसी भी तरह की research के इतिहास में इस तरह की बढ़ोतरी दर्ज नहीं की गई है सिर्फ 21 मिनिट के एक आसान से अभ्यास से आपके दिमाग के काम करने की क्षमता 241 प्रतिशत बढ़ जाती है और neurons का पुनर निर्मान होता है इसका मतलब है कि जैसे जैसे आपके उम्र बढ़ेगी आप ज्यादा बुधिमान होते जाएंगे आम तोर पर जवान लोग सोचते हैं कि आप मूर्ख होते जा रहे हैं हाँ, आपका दिमाग असल में बढ़ रहा है समझे आप, ये हर दिन बहतर हो रहा है अब वैग्यानिक प्रमाण भी मौझूद है हम हमेशा से ये जानते थे पर आज एक मीटर को ये कहना पड़ता है अगर कोई इनसान कहता है तो ये सच नहीं है अगर कोई इनसान कहता है तो बात भरुसे के लाइक नहीं है किसी मीटर को ये कहना होगा अब मीटर भी कह रहे हैं कि बस 21 मिनट का अभ्यास करने से आपका दिमाग असल में बढ़ रहा है और आप मीटर पर यकीन मत कीजिए आप बस तीन महीने तक ये अभ्यास कीजिए और देखिए आप पाएंगे कि अचानक आपका दिमाग कितना स्पष्ट और कितना तेज हो जाएगा